Hello everyone, welcome to another video of informal cell. So last video में हमने बात करी थी APAR के बारे में, APAR होता क्या है, उसका grading सिस्टम क्या है और रिपोर्टिंग ऑफिसर को कैसे रिपोर्ट करना है। और आज की वीडियो में जो कि पार्ट टू है, इसमें हम मेनली देखने वाले हैं APAR को फिल कैसे करते हैं। ठीक है, सो हमारा फोकस वही रहेगा, APAR फिल कैसे करते हैं। अगर आपने अपने आसपास ज़रूर देखा होगा कि APAR के रिगार्डिंग बहुत सारी हलचल हो रही है। And let me tell you, APAR सिर्फ DoE में फिल नहीं होता, एनवीएस, केवीएस और बहुत सारे मिनिस्ट्रियल डिपार्टमेंट में जो टीचर नहीं है उसके बावजूद भी वो अपना APAR फिल करते हैं। और APAR क्या है, I hope आपने पार्ट वन में देख लिया होगा APAR क्या है, तो मुझे इसके बारे में ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। APAR फिल कैसे करेंगे, simply go to the site, ये साइट है, सबको पता होगा, D E L E log in पे जाना है। यहाँ पे अपनी आप आईडी डालोगे, पासवर्ड डालोगे एंड यहाँ पे जो कैप्चा कोड है वो डालने के बाद आप लॉग इन करोगे। आप यहाँ पे पर्सनल पे जाओगे, जस्ट अ सेकेंड, पर्सनल पे जाओगे, पर्सनल पे जाने के बाद यहाँ पे आप APAR इंडेक्स पे जाओगे। APAR खोलने के बाद APAR इंडेक्स खुलेगा and you will see this thing. ठीक है, एनुअल परफॉर्मेंस असेसमेंट रिपोर्ट, यहाँ पे personal detail and self appraisal पे आप जाओगे एंड यहाँ पे आप रिपोर्टिंग ऑफिसर की आईडी डालोगे, उनका अपना फिर पीरियड डालोगे, पीरियड फ्रॉम से लेके पीरियड टू तक। बहुत सारी जगह पीरियड फ्रॉम में यहाँ पे ज्वाइनिंग डेट डाल रहे हैं, ये मैं न्यू कमर्स के लिए बात कर रही हूँ। ज्वाइनिंग डेट डालोगे, जो बहुत सालों से काम कर रहे हैं उन्हें वन अप्रैल 2022 डालना है एंड पीरियड टू पे डालना है आपको थर्टी फर्स्ट मार्च 2023। ठीक है, ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ क्या डालना है, क्यों डालना है, सो मैं रिपीट नहीं करने वाली। जैसे आप यहाँ पे ओपन पेज पे जाओगे आपके सामने पार्ट ए आएगा। वेल, पार्ट ए और पार्ट बी होता है हमारा, ये मैं आपको ऑलरेडी पहले बता चुकी हूँ और जिसने भी वीडियो नहीं देखी है फर्स्ट वाली, please go and watch that video because मैं सारी चीज़ें रिपीट नहीं करूँगी यहाँ पे। मूविंग ऑन पार्ट वन के अंदर, जिसमें आपको जनरल इन्फॉर्मेशन फिल करनी है। सबसे पहले यहाँ पे स्कूल नेम आपका पहले से ही होगा, name of the employee, employee ID, designation, present place and posting, uh, post of posting and school ID, ये ऑलरेडी फिल्ड होगा। Mobile number and email ID आपको फिल करना होगा, आपका जो भी है, father's name, date of birth, category, ये ऑलरेडी फिल्ड होगा। Tick if you are disabled और नॉट, यहाँ पे आपको मार्क करना होगा कि अगर आप डिसेबल्ड हैं या नहीं है तो आपको वो मार्क करना होगा। क्वालिफिकेशन पहले से फिल आएगी एंड यहाँ पे आपको अपना लिखना है लेवल इन पे मैट्रिक्स। तो यहाँ पे आपको क्या लिखना होगा, यहाँ पे आपका लेवल आएगा। सेवेंथ सीपीसी के अकॉर्डिंग आपका क्या लेवल होगा वो आपको फिल करना है। जो पीजीटी है उनका लेवल एट है, जो टीजीटी है उनका 7 है एंड पीआरटी का लेवल 6 है। सो आई होप इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एंड बेसिक पे आप प्लीज़ चेक कर लेना, टीजीटी का है 44,900। I have to check for PRT and PRT का है 35,400 एंड पीजीटी का है 47,600। ठीक है, ये लेवल 1 के अकॉर्डिंग है, सेल 1 के अकॉर्डिंग है, जो हम पे मैट्रिक्स लेवल का देखते हैं इनिशियली जिनका है अभी ये जो ऑलरेडी बहुत सालों से काम कर रहे हैं उनका चेंज होगा, उनका ये नहीं होगा। सो उसके अकॉर्डिंग ही चलना है आपको, आपकी बेसिक कितनी है। मूविंग ऑन, यहाँ पे पूछा जाएगा आपको, यहाँ पे बाकी सारी डिटेल्स आपकी पहले से लिखी होंगी, आपकी joining date, initial appointment and continuous appointment in the present post, ये सारी चीज़ें आपकी पहले से फिल्ड होंगी। मूविंग ऑन, यहाँ पे ग्रेड पूछेगा आपको कि आपका जो रिक्रूटमेंट हुआ है वो किसके थ्रू हुआ है, एडमिनिस्ट्रेटिव या स्पेशल, अ, रिक्रूट हुए हैं आपको। तो मोस्टली केसेस में एडमिनिस्ट्रेटिव ही होगा, जो स्पेशल है उन्हें पता होगा कि उनका स्पेशल केस के अंदर, अ, हुआ है, सो अपने अकॉर्डिंग चूज करिएगा। Now date of posting in the present place of work, so जिस स्कूल में आप अभी वर्क कर रहे हैं वहाँ पे आपकी डेट ऑफ पोस्टिंग क्या थी। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि मैंने, अ, फर्स्ट दिसंबर को 2022 में ज्वाइनिंग मेरी थी एंड मेरा ट्रांसफ़र हो गया, मेरा स्कूल चेंज हो गया, मेरा अब ज्वाइनिंग जो मैंने जिस नए स्कूल में हूँ वहाँ पे ज्वाइनिंग डेट चेंज हो गई है, वहाँ पे अब मेरी ज्वाइनिंग डेट हो जाएगी फर्स्ट जून, अम, 2023। ठीक है, तो मैं यहाँ पे जो नए स्कूल है उसकी ज्वाइनिंग डेट फिल करूँगी। Now moving on, seventh point पे देखेंगे, in case the stay is less than 90 days, name of school, office, whether earlier posted, where earlier posted during the current academic session under report. ठीक है, ये मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब भी हम फॉर्म फिल करते हैं आपकी 90 डेज की सर्विस होनी चाहिए। हो सकता है आपकी 90 डेज से ज़्यादा एक साल की या 2 साल की सर्विस होगी, लेकिन जिस स्कूल में अभी आप हैं, मान लीजिए जिस स्कूल में आप अभी हैं वहाँ पे आपको 90 दिन नहीं हुए, 90 से कम दिन हुए हैं, तो यहाँ पे आपको मेंशन करना पड़ेगा कि अगर मेरे 90 से कम दिन है तो मैं पहले जो मेरे स्कूल था वो कौन सा था। ठीक है, तो यहाँ पे आपको अपना पहले स्कूल भी डालना पड़ेगा कि जो 90 दिन पूरे नहीं हुए, मेरे 80 दिन पूरे हुए हैं, लेकिन बाकी के जो 10 दिन थे वो मैंने किसी और स्कूल में बताए थे और वो स्कूल को आप मेंशन करोगे। ये सिर्फ उस केस में है अगर आपको जिस स्कूल में अभी आप इनिशियली हो वहाँ पे आपको 90 डेज नहीं हुआ। मूविंग ऑन, यहाँ पे आपका एड्रेस आएगा, then nature of leave that you have already taken, तो यहाँ आपको दो लीव है, C C L that is child care leave and extraordinary leave अगर आपने कोई ली है तो। नाउ ये है इंपॉर्टेंट चीज़, number of days spend on non teaching activities. यहाँ पे आपको अपने नंबर ऑफ डेज मेंशन करने होंगे। आई होप सारी teachers के पास पहले से ही रिकॉर्ड होगा कि उन्होंने कितनी ट्रेनिंग ली है, कितने सेमिनार में गए हैं, कितनी वर्कशॉप ली है, और अगर उन्होंने कोई ड्यूटी करी है जैसे कि सेंसस वाली एंड इलेक्शन की या फिर कोई और ड्यूटी करी है तो वहाँ पे आपको मेंशन करना पड़ेगा। और प्लीज़ ऐसा मत करना कि कुछ भी लिख दिया और हो गया काम, नहीं, आगे जब फॉर्म फिल करोगे वहाँ पे उसकी डिटेल्स भी देनी है, तो कुछ गलती नहीं करनी है। Now employer ID and name of reporting officer, ये ऑलरेडी फिल्ड होके आता है तो no need to worry about this. Next click करोगे तो जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हो यहाँ पे आपको रिजल्ट दिखाना होता है अपना। हर टीचर के पास अपनी अपनी क्लासेस गिवन होती हैं, चाहे आप कितना भी चार्ज संभाल रहे हो आपके पास एक क्लास तो एटलीस्ट होगी ही होगी, तो वहाँ पे आपको उनका रिजल्ट लिखना है। क्लास थर्ड टू एट्थ का रिजल्ट आप यहाँ पे लिखोगे, tenth sorry ninth and eleventh का यहाँ पर आएगा। एंड अगर आपके पास बोर्ड की क्लास थी, क्लास टेंथ या फिर क्लास ट्वेल्थ थी, तो आप यहाँ पे फिल करोगे। अब फिल करना कैसे है इसे एक बार चेक कर लेते हैं। सो क्लास थर्ड, जैसे क्लास थर्ड टू एट्थ है, मान लीजिए आपके पास है क्लास सिक्स्थ ए एंड जो भी आपका सब्जेक्ट है English, Hindi, maths, whatever it is, so यहाँ पे आप सब्जेक्ट ऐड करोगे। Number of student appeared, exam कितने बच्चों ने दिया है वो यहाँ पे लिखोगे, और कितने बच्चे पास हुए हैं, number of student passed 33 and above marks, कितने बच्चे पास हुए हैं वो यहाँ पे लिखोगे। परसेंटेज ऑफ पास स्टूडेंट, कितने जितने बच्चे पास हुए उनकी परसेंटेज क्या है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मेरे यहाँ पर हैं 72 स्टूडेंट्स और 72 के 72 ही पास हुए हैं 33 मार्क्स लेके, और बाद में जगह बाद में जो नेक्स्ट लिखा हुआ है परसेंटेज पास, तो मेरी परसेंटेज कितने आए, 72 बच्चे थे और 72 ही पास हो गए, तो मेरी परसेंटेज कितनी बन गई, 100। ऐसे ही अगर आपके 74 स्टूडेंट थे और 64 पास हुए हैं तो आपकी परसेंटेज कितनी बन जाएगी, 86। ठीक है, आगे बात करते हैं number of student promoted under no detention policy below 33 marks. So ऐसा हो सकता है कि आपकी क्लास में बहुत सारे बच्चे ऐसे हों जो नो डिटेंशन पॉलिसी के थ्रू, उन्हें ज़बरदस्ती से बोलते हैं ना कि नो डिटेंशन पॉलिसी के थ्रू पास हुए हो, अदरवाइज आप पास नहीं हो रहे थे, तो वो आपको दिखाना पड़ेगा। अगर वो वन है, टू है, थ्री है तो वो आप दिखाओगे। मेरे केस में यहाँ पे ज़ीरो है तो मैंने यहाँ पे ज़ीरो डाला। Now percentage of promoted student, promoted student वाले केस के अंदर अगर आपकी परसेंटेज फॉर एग्जांपल मेरा ज़ीरो था तो यहाँ भी ज़ीरो हो जाएगा। अगर यहाँ पे वन था या फिर कितने भी स्टूडेंट्स थे तो उसके अकॉर्डिंग मेरी परसेंटेज बन जाएगी। सो आपको ये फिल करना है। नेक्स्ट जाना है आपको ऐड एंड सेव पे। The moment you will click add and save तो यहाँ पे ग्रीन वाले उसमें आपका आ जाएगा। अगर आपको और क्लास ऐड करनी है तो आप सिंपली यहाँ से दोबारा जाके ऐड कर सकते हो। फिर मैंने ना ये रिकॉर्ड किया था ये वाला सारा, बट वो रिकॉर्ड नहीं हुआ, सो मुझे इसी से ही काम चलाना पड़ रहा है। Moving on, result of class ninth and eleventh, ठीक है। अब ये वाला इंपॉर्टेंट है, ये देखना ध्यान से। मूविंग ऑन, यहाँ पे क्लास मेंशन करेंगे, सेक्शन आएगा, यहाँ पे सब्जेक्ट आ जाएगा, नंबर ऑफ स्टूडेंट अपीयर्ड, कितने बच्चे, बच्चों ने अपीयर किया है, नंबर ऑफ स्टूडेंट पास, जितने बच्चे अपीयर किया था उसमें से कितने पास हुए हैं और कितने बच्चे जो पास हुए हैं उनकी परसेंटेज कितनी निकलेगी वो डालोगे आप यहाँ पे। नेक्स्ट है क्वालिटी इंडेक्स। और वेल, बहुत सारे स्कूलों में ना ये जो रिजल्ट है ना पहले से ही बनवा के रख लेते हैं। इसमें क्या होता है, teachers को प्रॉब्लम नहीं होती फॉर्म फिल करने में, बट बहुत सारे केसेस में मैंने देखा है कि बहुत सारे स्कूलों में नहीं होता, तो teachers लास्ट मोमेंट बैठ के क्वालिटी इंडेक्स निकाल रहे होते हैं, चेक कर रहे होते हैं कि अरे भाई ये ठीक है कि नहीं है। बट एक्चुअली में बहुत सारे स्कूलों में पहले से किया जाता है, मेरे स्कूल में पहले से होता है तो मेरे लिए बहुत ईजी पड़ता है, ठीक है। तो क्वालिटी इंडेक्स निकालते कैसे हैं? क्वालिटी इंडेक्स निकालने का तरीका है, फॉर एग्जाम्पल 74 बच्चों ने एग्ज़ाम दिया, मान लो कि क्लास में 80 बच्चे हैं, 80 बच्चे एग्ज़ाम देने नहीं आए, सिर्फ 74 बच्चे एग्ज़ाम देने आए थे, ठीक है। अब 74 में कुछ पास भी हुए हैं, कुछ फेल भी हुए हैं। मान लीजिए मेरे केस में 64 बच्चे पास हुए हैं और 64 बच्चे फेल हुए हैं। अब बच्चों के जितने मार्क्स आए हैं, ठीक है, जितने मार्क्स आए हैं, मेंशन, इसे ध्यान रखना, जितने मार्क्स आए हैं उन सबको कैलकुलेट करना है। अब वो बच्चा फेल हुआ हो चाहे पास हुआ हो, आप सबको ऐड करोगे, ऐड करने के बाद उसे डिवाइड करोगे नंबर ऑफ स्टूडेंट अपीयर्ड, 74 बच्चे आए थे तो उससे आप डिवाइड करोगे, ठीक है। तो जो आंसर आएगा वो है आपका क्वालिटी इंडेक्स। नंबर नेक्स्ट है आपका नंबर ऑफ distinction. Distinction सबको पता होगी, 60 एंड अबव, तो कितने बच्चों के मार्क्स आए होंगे वो यहाँ पे आपको मेंशन करना है कि कितने बच्चों ने डिस्टिंक्शन ली है। नेक्स्ट है कंपैरिजन ऑफ बोर्ड रिजल्ट। अब ये बोर्ड रिजल्ट के अंदर ना बहुत सारी चीज़ें होती हैं, क्योंकि इसमें ना हमें बहुत सारी चीज़ें मेंशन करनी होती है, जो प्रीवियस रिजल्ट होता है उसको भी ऐड करना होता है। तो आपको पहले से ही ना ये फॉर्म फिल करने से पहले ना कलेक्टिवली अपने पास इन्फॉर्मेशन रख लेना, ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। और बहुत बार साइट भी प्रॉब्लम करती है, तो इन्फॉर्मेशन पहले से निकाल के रखना। मूविंग ऑन, सब्जेक्ट डॉट लिखोगे यहाँ पे, देन प्रीवियस ईयर रिजल्ट कितना आया था, रिजल्ट में भी शायद लास्ट ईयर 90% रिजल्ट आया था, तो यहाँ पे आप वो डाल दोगे। करंट ईयर रिजल्ट कितना रहा वो आप यहाँ पे मेंशन करोगे। डेविएशन रिजल्ट, क्वालिटी इंडेक्स, ये पहले साल का बना होगा और इस साल का आप बनाओगे क्वालिटी इंडेक्स, ठीक है। क्वालिटी इंडेक्स जैसे मैंने बताया, बच्चों के जितने भी मार्क्स आए हैं उन सबको कैलकुलेट करना है, ऐड करना है, divided by number of student appeared, ठीक है। Next is deviated in quality index, ये अपने आप निकल के आ जाएगा। distinction पिछले साल कितनी थी और इस साल कितनी है, और ये भी अपने आप कैलकुलेट हो जाएगा।
That's it, simple as that. आप नेक्स्ट पे जाओगे, नेक्स्ट पे जाने के बाद यहाँ पे पूछते हैं आपसे कुछ बेसिक चीज़ें एंड ये फिल करना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, ईजी सा पार्ट है, तो ये जल्दी हो जाएगा। ये क्लासरूम टीचिंग से according, lesson plan, home assignment, आपके बच्चों के साथ रेपो कैसी, ये सारे क्वेश्चन हैं, तो ये आप इजीली फिल कर लोगे। First question is whether syllabus was covered, syllabus syllabus was covered और not. Yes, यहाँ पे आप ऑब्वियसली ऐसे डालोगे एंड कोई भी नेगेटिव चीज़ नहीं डालनी। आपको अपने बारे में सब कुछ पता है, प्रिंसिपल को आपके अपने बारे में सब कुछ पता है। अगर आप झूठ भी डालोगे ना तो प्रिंसिपल को पता चल जाएगा कि भाई झूठ लिखा हुआ है, तो उन्हें पता है क्या लिखा हुआ है। तो इतना भी सत्यवान नहीं बनना, ने-, अपने बारे में नेगेटिव पॉइंट नहीं लिखना। आप अपने बारे में नेगेटिव पॉइंट नहीं लिखोगे, पॉजिटिव लेके चलना है। अगर आपको लग रहा है कि नेगेटिव पॉइंट है तो आप उसे स्किप कर दो, दैट्स इट। लेकिन पॉजिटिव लेके चलना है सारी चीज़ों को। बाकी जज करना प्रिंसिपल के ऊपर है, एच ओ एस के ऊपर है, वो कैसे जज करने वाले हैं चीज़ों को, ठीक है। लेकिन नेगेटिव पॉइंट्स नहीं लिखने, ठीक है। Next point is portion not covered and reason thereof, ठीक है। अगर आपका नहीं कवर हुआ तो नो पोर्शन वाज अनकवर्ड लिखोगे आपके कि नहीं ऐसा कुछ नहीं था, सारा कुछ, कुछ कवर्ड था। So no portion was uncovered. Use of audio, audio visual aids, ICT etcetera. Now यहाँ पे आप बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हो। ऑडियो विजुअल एड्स जो आपने यूज़ करे थे टीचिंग के टाइम पे, क्लासरूम टीचिंग के टाइम पे, वो video, audio, audio clips, e charts, pictures. अगर आपने यूट्यूब वीडियोस दिखाई है, अगर आप सोशल स्टडीज से हो, अगर आपने कोई न्यूज़ दिखाई है, न्यूज़ पेपर यूज़ करवाया है, ई न्यूज़ पेपर यूज़ किया है, ये सारी चीज़ें आप मेंशन कर सकते हो। And other teaching, uh, material that you have used you can mention over here. Any other activity undertaken. So if you have taken, uh, undertaken any activity, आपने कोई एक्टिविटी ऑर्गेनाइज करवाई थी क्लास में, like quiz, interactive games, group teaching, remedial teaching, extra classes और any other method और any other approach of teaching, you can mention over here. Lesson planning, whether 5% moral lesson planned, yes. Whether it has been inspected by HOS slash inspection team, yes. Home assignment, uh, whether separate notebook for class work and homework, uh, was separated or not, ये आपको मेंशन करना होगा। मोस्टली हम लोग यस ही लिखते हैं, बाकी अगर आपने नहीं बनवाया तो आप यहाँ पे नो लिख सकते हो। Now how many assignment in an average was given per week, एक वीक में आपने कितने असाइनमेंट दिए थे वो आपको मेंशन करना है। तो यहाँ पे आपकी मर्जी है, आपने जितने असाइनमेंट दिए हैं, हम असाइनमेंट्स एंड होमवर्क बहुत देते हैं बच्चों को, तो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। बहुत सारे teachers देती हैं, बहुत सारे teachers इतनी जल्दी से नहीं देती, so you can check accordingly. What is the system of checking the notebook, आप नोटबुक किस तरीके से चेक करते हो, ठीक है, वो आपको मेंशन करना है। You can write anything, the way you check your notebook वो आप अपने तरीके से लिखोगे। What I have written or what anyone else might write is a journal way of notebook checking was used, that is submission, evaluation. Evaluation के अंदर आपने क्या evaluate किया, accuracy, neatness, whether the work was complete or not, and feedback if required. ठीक है, Whether the uh, follow up is done or not, yes the follow up was done. Whether identification is done of, किस चीज़ का आइडेंटिफिकेशन, क्या आपने ये सारी चीज़ें निकाली थी क्लास के अंदर? पहली चीज़ टैलेंटेड स्टूडेंट, टैलेंटेड स्टूडेंट आपने निकाले थे क्लास में, यस। वीकर स्टूडेंट्स, यस, ठीक है। Step taken to improve the two categories, इन दोनों कैटेगरीज को इम्प्रूव करने के लिए आपने कौन कौन से स्टेप लिए, आप कुछ भी लिख सकते हो। Talented student were given difficult question, extra activities were given, extra task or assignment was given to talented student, whereas for the weak student or low learner students, uh, extra attention were given, peer learning or remedial classes or teaching extra classes were given to the weak student. You can write anything you want. जो भी आपने steps use करे हैं अपनी teaching के अंदर, क्या जो भी aid use करे हैं वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। रिपोर्टिंग, रिपोर्टेड टू स्टूडेंट और पेरेंट्स, यहाँ पे जर्नल रिपोर्टिंग है कि अगर आपको कुछ बताना होता है स्टूडेंट्स को या फिर पेरेंट्स को तो आप कैसे रिपोर्ट करते हो। So you can write any way you use, जो भी वे आप यूज करते हो। You might be using WhatsApp, you might be preferring calling student, आप प्रेफर करते होगे अगर किसी स्टूडेंट को बताना है कुछ स्पेसिफिकली तो आप कॉल यूज करते होगे तो आप वो मेंशन कर सकते हो। Class assignment, S M S, regular P T Ms, mega P T Ms, you can mention over here. Step taken to check the truancy in the class, तो आपने क्लास के अंदर कुछ गड़बड़ हो रही है तो उस चीज़ को चेक करने के लिए आपने क्या किया। सो रेगुलर अटेंडेंस आपने मार्क करे थे तो आपको पता चला होगा कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो एबसेंट हैं या बंक पे हैं या रेगुलर एबसेंट है। सो आपने उनके रिगार्डिंग क्या स्टेप लिए हैं तो आप मेंशन करोगे कि जो रेगुलर, अ, बच्चे नहीं थे या फिर जो बच्चे बंक पे थे या फिर जो मेडिकल जिनका इशू था तो उनके रिगार्डिंग आपने क्या किया। एंड और भी शायद सी जो मैं ये सारी चीज़ें बता रही हूँ मैं अपने पर्सपेक्टिव से या मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ। मेरे आपके एक्सपीरियंस शायद मेरे एक्सपीरियंस से काफ़ी अलग हो सकते हैं। आपके स्कूलों में कुछ अलग चीज़ें होती होंगी तो आप वो सारी चीज़ें मेंशन कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है जो मैं बता रही हूँ वही कॉपी पेस्ट करना है, आप अपनी तरीके से जो भी चाहो वो लिख सकते हो। Step taken to improve school discipline, so you can write for to, uh, student who bully student or for notorious student, uh, were counseled by HOS, PET या SMC member, and parents were, were informed regarding their what, what performance they are doing in the class. वो सारी चीज़ें आपने मेंशन करी थी, वो सारी चीज़ें आप लिख सकते हो। Now maintenance of report, report record, I'm sorry, class attendance register, of course yes. Preparation of report book slash result sheet, yes of course. Any other record maintain, अगर आपने कोई और रिकॉर्ड मेंटेन किया है तो आप वहाँ पे लिख सकते हो, या फिर आप, अ, ऑब्वियसली आपने क्लास का रिकॉर्ड तो मेंटेन किया होगा ऑफलाइन एंड ऑनलाइन, तो you can write online and offline class data record was maintained of the class.
Maintenance of teacher's diary, of course you have done that. Whether written, uh, whether written regularly, yes. Whether supervised by HOS regularly or not, yes. Professional growth, यहाँ पे आपके अपने प्रोफेशनल ग्रोथ के बारे में लिखोगे। आपने कोई, अ, बुक इश्यू करवाई है स्कूल से रीडिंग के लिए तो यहाँ आप मेंशन कर सकते हो, नहीं करवाई है तो नो। वर्कशॉप, यहाँ पे आपको ना अपनी सारी, अ, डिटेल्स लिखनी है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे सेमिनार, वर्कशॉप अलग से कॉलम्स आ जाएँगे। सो आप उसे चूज़ करके यहाँ पे डेट डालोगे, कब से लेके कब तक हुई थी, कितने दिन की हुई थी, कहाँ पे हुई थी और टॉपिक क्या था, सब्जेक्ट क्या था वर्कशॉप का, सेमिनार का या किसी भी चीज़ का, तो आप वहाँ पे लिख सकते हो। आपने कोई रिसर्च या इनोवेटिव टीचिंग करी है पूरे साल में तो आप वो यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। Now relationship with student, student के साथ आपकी कैसी है, you are a guider, you are a motivator, you are facilitator, you are sometimes, uh, uh, quite affectionate with the student, आप फ्रेंडली हो, ये सारी चीज़ मेंशन कर सकते हो। पेरेंट्स के साथ क्या है, कॉर्डिनल है, रिस्पेक्टेबल है, uh, counsellor, you work as a counsellor with them. Colleague के साथ कैसा है, एम्पैथेटिक है, म्यूचुअल रिस्पेक्ट है, um, कॉर्डिनल है, इफेक्टिव है। हेड ऑफ द स्कूल या फिर ऑफिस के साथ कैसा है, ट्रस्टवर्दी, ट्रांसपेरेंट है, फुल ऑफ कोलैबोरेशन है। दैट्स इट, ये सारी चीज़ें आप मेंशन कर सकते हो। मूविंग ऑन, ये सारी चीज़ आपकी पहले से ही फिल्ड आएगी। reportingofficer एंड आईडी यहाँ पे पहले से ही होगा। नेक्स्ट पे जाओगे आप पे आएगा आपका सेल्फ असेसमेंट जो कि है आपका पार्ट 2। अब ये पार्ट 2 में ना बहुत सारे बच्चे डर रहे हैं कि भाई इसमें फिल किया जाए तो क्या किया जाए। ये ना आपके ऊपर है, आप जो काम करते हो, आपके क्या गोल्स हैं, आप जब पढ़ाने जाते हो उसके अकॉर्डिंग आप फिल करोगे। ऑल्दो मैं आपको कुछ एक ओवरव्यू बताऊँगी कि आप क्या-क्या फिल कर सकते हो, बट ये आप अपने अकॉर्डिंग इसको चेंज ज़रूर करोगे, ठीक है। सबसे पहले है अकेडमिक। अकेडमिक के रिगार्डिंग आपके क्या, अ, गोल्स हैं, अचीवमेंट्स हैं, that you have to achieve the learning outcomes, you have to promote, uh, positive learning, um, environment in the class, that you have used, uh, effective learning strategy and ICT to achieve your goal. Next achievement पे आप टारगेट अचीव लिख सकते हो और एनी अदर थिंग यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हो that yes target was achieved. Uh, यहाँ पे इवन जो लोग बोर्ड के एग्जाम थे, जिनके पास बोर्ड की क्लास थी ना, क्लास ट्वेल्थ या फिर टेंथ थी, तो वो लोग ना यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं कि लास्ट ईयर ये रिजल्ट था एंड दिस ईयर हमारा रिजल्ट इम्प्रूव्ड हुआ, इम्प्रूव हुआ है इतना परसेंट, तो आप मेंशन कर सकते हो। Next is your co curriculum activities in school, annual function, sport, house, N S S, scout and guide etcetera. तो को करिकुलम एक्टिविटी के रिगार्डिंग है, तो आपने आपका क्या योगदान था को करिकुलम एक्टिविटी के अंदर, यहाँ पे आप लिख सकते हो to participate in all co curriculum activities organised by school और एट जोनल लेवल और एट नेशनल लेवल। अगर आपने नेशनल लेवल पे काम किया है, अगर आपने कोई अच्छा काम किया है, आपकी कोई अचीवमेंट है इसके रिगार्डिंग, तो आप मेंशन कर सकते हो। नाउ अचीवमेंट्स यहाँ पे आप मेंशन करोगे अगर I have participated in all relevant activities organised by the school और एट जोनल लेवल।
Contribution in maintenance of infrastructure and ambience, आपका क्या कंट्रीब्यूशन था। अब आप सोचोगे कि भाई हमने तो कोई कंट्रीब्यूशन नहीं किया क्योंकि ये चार्ज मेरे पास नहीं था, ये पीईटी के पास चार्ज था या फिर किसी और के पास चार्ज था, तो मैं जिम्मेदार नहीं हूँ इसका। नहीं, आप इसको ऐसे खाली नहीं छोड़ोगे। आपने ऑब्वियसली बच्चों को समझाया होगा, अगर कोई बच्चा कभी कुछ गलत काम कर रहा होगा, प्रॉपर्टी को नुकसान दे रहा होगा, तो आपने समझाया होगा ना कभी तो उसे कि बेटा ऐसे नहीं करते, स्कूल की प्रॉपर्टी है, राइट। ये आपने काम किया है तो आप यहाँ पे लिखोगे that you have spread awareness among the student to take care of school और school property. Okay, now target achieve में आप टारगेट अचीव लिख सकते हो with the help of PET and guard. Committee या फिर चार्ज है, अगर आपके पास स्पेसिफिकली कोई चार्ज है तो उसके बारे में लिख सकते हो। अगर आपके पास एडमिशन चार्ज है, देशभक्ति, ईएमसी, हैप्पीनेस, तो आप इलेबोरेटिव वे से बहुत कुछ लिख सकते हो इसके अंदर। अदरवाइज कोई चार्ज नहीं है तो you can write down to work effectively and in in an organised manner with proper utilization of all the available sources. Then target achieve में टारगेट अचीव्ड। अब इको क्लब के अंदर don't leave it like that. आपके पास इको क्लब का चार्ज नहीं है, doesn't matter, but you must have motivated student regarding eco club और रिगार्डिंग ग्रीन एनवायरनमेंट। ज़रूर आपने मोटिवेट किया होगा, तो write down this thing to make pollution free environment and tree plantation in school. Target achieve with the help of student and eco club in charge. Moving on, participation in competition and activities out of school. ये, ये ना, ये वाला कॉलम खाली ही जाएगा, सॉरी, इस वाले कॉलम के अंदर अलग-अलग ऑप्शंस हैं। सबसे पहला है स्टूडेंट के साथ क्या था, to motivate student to participate in debate, quiz, school function, activities at different level, zonal level है, नेशनल लेवल अगर आपने बच्चों से करवाया है तो। टारगेट अचीव में टारगेट अचीव, teachers के साथ क्या हुआ था, टू ग्रूम, आपने क्या किया है अपना, to groom and upgrade yourself with teaching skill और different learning in your own academic field, आपकी फील्ड जो है उसके का-, उसके अंदर आपने क्या किया है वो फिल कर सकते हो। टारगेट अचीव में target achieve. Moving on to the community service, आपने क्या कम्युनिटी सर्विस करी है। अगर आपने कोई कम्युनिटी सर्विस करी है well and done, if you haven't done तो यू आपने बाय डिफॉल्ट आपने बच्चों को <coughs> गाइड ज़रूर किया है कि आगे फ्यूचर में क्या करना है। So you can write career guidance to students and parents and then target achieved. Discipline and punctuality, to enable work timely in discipline manner, and आप बहुत पंचुअल थे, डिसिप्लिन थे, ये सारी चीज़ें लिख सकते हो। टारगेट अचीव्ड में you can write target achieved और आई वाज पंचुअल और discipline in all my affairs. Assembly में to maintain discipline and punctuality in assembly and then target achieved and any other thing that you have done.
और you can write down to motivate student to stay calm and focused during their exam. Student were calm and focused में आप लिख, टारगेट अचीव में ये सारी चीज़ें लिख सकते हो, ठीक है। किसी भी कॉलम को ना खाली नहीं छोड़ना। अगर आपके पास कोई चार्ज नहीं भी है, कुछ भी नहीं है, तब भी आप ये लिखो, क्योंकि आपने बाय डिफ़ॉल्ट ये सारी चीज़ें करी हैं। इस वक्त आपको लग रहा होगा कि अरे नहीं, ये चार्ज तो इसके पास है, उसके पास है। नो, ये आपने किया है पहले से, तो इसे भरो, ठीक है। Moving on, please state briefly the shortfall with reference to the targets and, uh, objective goal referred in part 2. Items of work, please specify constraints if any in achieving the target. यहाँ पे आपको ना शॉर्टफॉल्स लिखने हैं कि टारगेट अचीव करने में आपको किस किस चीज़ों का सामना करना पड़ा, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें ना आपकी पर्सनल डिपेंड करता है कि आपने किस चीज़ का सामना किया है। अब आपके स्कूल में नॉटी स्टूडेंट हो सकते हैं, कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जो बहुत रेगुलर नहीं होंगे स्कूल में, जो बहुत बंक मारते हैं, वो लिख सकते हो। क्लास का साइज़ बहुत बड़ा था, टाइम कंस्ट्रेंट था, टाइम नहीं था आपके पास, लिमिटेड टाइम था, और any other difficulties that you have faced you can mention over here, ठीक है। Please indicate items in which there have been specifically higher achievements and your contribution there too. यहाँ पे आप लिखोगे कि आपकी तरफ से क्या-क्या चीज़ें कंट्रीब्यूट करी गई हैं, क्या-क्या अचीवमेंट्स हैं जो आपने अपनी तरफ से कंट्रीब्यूट करी है स्कूल की सक्सेस के रिगार्डिंग, ठीक है। So you can write lot of things over here that you were, uh, sincere, you were, uh, motivated and you also motivated student to convert their efforts into in gr-, good grades. So ये सारी चीज़ें आप डाल सकते हो। इसके अंदर आपने अपनी ड्यूटीज़, अपने वर्क को बहुत अच्छे तरीके से निभाया है, ये सारी चीज़ें आप डाल सकते हो। Next is please state whether the annual return और immovable property of the preceding calendar was filled wherein the prescribed date this of the 31st January of the year following of the calendar year, if this is this, whatever it is. So basically यहाँ पे ना आपको अपनी प्रॉपर्टीज एंड ऑल के बारे में भी बताना है कि आपकी जो प्रॉपर्टीज ली है वो सारी जो भी सारी चीज़ें हैं ये आपने, अ, सारी चीज़ें अपनी, अ, सर्विस बुक में ऐड करवाई है या नहीं करवाई है। सो अगर आपने ली है तो अच्छी बात है, नहीं ली है तो आप नॉट एप्लीकेबल में डाल सकते हैं। ये सब कुछ करने के बाद ना यहाँ पे इसे आप सबमिट करोगे और सबमिट करने के बाद अब आपका आता है दूसरा काम। अगर आपने इस फॉर्म को, ये जो आपका APAR का जो फॉर्म आया था इसे ध्यान से पढ़ा है ना, तो आपने फर्स्ट पेज ध्यान से पढ़ा होगा कि फॉर्म करने के बाद, सब कुछ करने के बाद ना यहाँ पे आपका ओटीपी आएगा। As you can see over here, यहाँ पे आपका ओटीपी आएगा कि वेरिफिकेशन कंफर्म करना होगा, ये सारी चीज़ें करना होगा, तभी सबमिट होगा, ठीक है। तो ये जैसे ही आप सबमिट कर दोगे, सबमिट करने के बाद जाना है आपको दोबारा से APAR इंडेक्स के अंदर। Let me just show you quickly. So आपको जाना है APAR इंडेक्स के अंदर। APAR इंडेक्स के अंदर आप जाओगे तो आपके सामने अगेन वो सेम टेबल खुल जाएगा।
जब आपको शुरू में खुला था, ये जब टेबल खुलेगा तो आपको जाना है यहाँ पे थर्ड वाले पॉइंट पे अप्रूवल एंड वेरिफिकेशन। आप ओपन पेज करोगे, यहाँ पे आप अपना सिलेक्ट करोगे, गो पे जाओगे, स्क्रॉल डाउन करोगे। ऑल्सो सबमिट करने से पहले एक बार चेक कर लेना कि आपने कोई चीज़ स्किप तो नहीं करी है, कुछ रह तो नहीं गया। वो सारी चीज़ आप देखोगे, चेक करोगे। अगर आपको सब कुछ ठीक है तो नीचे अपना फ़ोन नंबर डालोगे, ओटीपी डालोगे एंड then submit it. ठीक है, इतना सा काम है। ये करने के बाद आपका सबमिट हो जाएगा, आपका APAR सबमिट हो गया, प्रिंसिपल के पास ऑटोमेटिकली चला जाएगा। ऑल्सो अब बात करते हैं कि आपने सब कुछ चेक किया, आपको लगता है कि मैंने ना सब कुछ डाल दिया बट मेरी एक क्लास का जो रिजल्ट था वो मैं डालना भूल गया, फिर कोई मिस्टेक हो गई है, स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, कोई भी स्किप हो गया है, बहुत सारी चीज़ें, तो आप क्या करोगे उस केस के अंदर ना आपको अपना फॉर्म जो है वो डिलीट करना होगा। डिलीट करने के बाद आपको दोबारा फिल करना होगा। आपको जाना है डिलीट वाले पोर्शन पे। सेकंड पॉइंट देखो, डिलीट वाला पेज है, ओपन पेज पे जाओगे एंड ये जो आपका आधार है, सॉरी APAR है, इसको आप देखोगे और डिलीट करने से पहले ना प्लीज़ इसे कहीं पे कॉपी पेस्ट कर लेना ताकि आपको सारी चीज़ें दोबारा ना करनी पड़े, जो इतना सारा टाइप किया है वो दोबारा ना करना पड़े। सेलेक्ट करना सबको, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस खोलना, वहाँ पे कंट्रोल वी पेस्ट, ख़त्म हो गया काम। तो वहाँ पे आपका पेस्ट हो जाएगा और आप अपना यहाँ से डिलीट करोगे, जैसे डिलीट करोगे आपका डिलीट हो जाएगा, आप सारी चीज़ें दोबारा फिल कर सकते हो। ठीक है, सिर्फ इतना सा काम है। नाउ एक और चीज़, आपने सब कुछ फिल कर लिया, अब आप सोच रहे हो कि मैंने जो ये फिल किया है मैंने बहुत अच्छा फिल किया, नेक्स्ट ईयर भी मुझे चाहिए या फिर आपके किसी फ्रेंड को चाहिए, इवन आपको खुद को चाहिए देखने के लिए कि मेरी जो रिपोर्ट है वो कैसी है, तो आप यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन पे जाओगे, रिपोर्ट सेल्फ appraisal, open page पे जाओगे, you will scroll down, नीचे जाओगे, यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन आएगा, गो टू प्रिंट, प्रिंट पे जैसे ही जाओगे तो ये खुलेगा। यहाँ पे आप अलग-अलग ऑप्शन आएगा, सेव एज पीडीएफ, या फिर आप प्रिंट आउट ले सकते हो इसका, या फिर आपको जो भी करना है वो कर सकते हो। You can save it in your laptop, in your cell phone, otherwise आप डायरेक्ट इसका प्रिंट आउट भी लेके रख सकते हो। सो आई होप ये वीडियो आपको काम आई होगी, और अगर आपको थोड़ा सा भी समझ में आया तो please like, share and comment and subscribe my channel. Thank you so much, have a nice day and I hope सबको अच्छी ग्रेड मिले एंड सबको प्रमोशन मिले। Thank you so much.